साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है क्षमाशील बने। तो चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, बहुत पुरानी बात है। एक राजा था। वो राजा स्वभाव से बड़ा क्रोधी था। कोई गलती या अपराध करे, ये बात उस राजा को बिल्कुल पसंद नहीं थी। अगर किसी ने अपराध कर दिया तो वो राजा उसे बड़ा कठोर दंड देता था। कठोर क्या, वो राजा तो अमानवीय दंड देता था। उस राजा ने कई खूंखार जंगली कुत्ते पाल रखे थे। जो कोई भी गलती करता तो राजा गलती करने वालों को उन कुत्तों के आगे डाल देता और उन जंगली कुत्तों को भूखा रखा जाता था। और भूखे कुत्ते क्या हश्र करते हैं ये तो आप सभी जानते ही हैं। मामूली गलतियों के लिए भी राजा ऐसी भयंकर मौत की सजा देता था। एक बार तो राजा के वर्षों पुराने भरोसेमंद एक मंत्री से कोई गलती हो गई। हालांकि वो गलती ज़्यादा बड़ी भी नहीं थी और वो मंत्री राजा और अपने राज्य की लंबे समय से सेवा भी कर रहा था। फिर भी राजा ने अपने मंत्री को उन्हीं शिकारी कुत्तों के आगे फिकवाने का हुक्म दे दिया। मृत्यु दंड देने के बाद राजा ने अपने मंत्री से उसकी आखिरी इच्छा पूछी। साध संगत जी, राजा का मंत्री बोला, महाराज, मैंने एक आज्ञाकारी सेवक की तरह आपकी बीस सालों से सेवा की है। मैं चाहता हूँ कि मुझे सजा देने से पहले आप बीस दिनों की मोहलत दे दें। राजा मान गया। बीस दिन के बाद राजा का हुक्म पूरा करने के लिए सिपाही उस मंत्री को पकड़ लाए। राजा का इशारा पाते ही मंत्री को खूंखार कुत्तों के सामने फेंक दिया गया। पर ये क्या, वो कुत्ते मंत्री पर टूट पड़ने के बजाय उसके साथ खेलने लगे। ये देखकर राजा को बड़ी हैरानी हुई। राजा को लगा, ये क्या हो रहा है, उसके वफादार कुत्ते ऐसे क्यों हो गए? राजा ने सोचा कि इन कुत्तों को तो भूखा रखा गया ताकि भूख से हिंसक होकर ये गलती करने वाले को नोच डालें, पर ये तो हमारे मंत्री से प्रेम कर रहे हैं। राजा को अब उन जंगली कुत्तों पर गुस्सा आने लगा। राजा आग बबूला हो रहा था। राजा से रहा नहीं गया। राजा ने मंत्री को पूछा, ये क्या हो रहा है? मेरे स्वामी भक्त कुत्ते मेरे हुक्म पर भी तुम्हें काटने के बजाय तुम्हारे साथ खेल क्यों रहे हैं? क्या तुमने कोई टोटका किया है? क्या तुमने कोई जादू टोना किया है? जादू टोना करने के कारण मैं तुम्हें सूली पर लटकाऊंगा। राजा के मंत्री ने कहा, महाराज, जादू टोना और टोटका कितने असर करते हैं ये बात तो मैं नहीं जानता, लेकिन मैं आपको बताता हूँ, वह टोना जिसके दम पर मैंने आपके ऐसे स्वामी भक्त हिंसक कुत्तों को भी जीत लिया। मैंने आपसे जो बीस दिन की मोहलत मांगी थी, उसका एक एक पल मैंने इन कुत्तों की सेवा में लगा दिया। मैं रोज इन्हें नहलाता, खिलाता और हर तरह से इनका ध्यान रखता। इसी सेवा रूपी टोने का असर है कि मैं जीवित हूँ। ये कुत्ते खूंखार और जंगली होकर भी मेरे बीस दिन की सेवा नहीं भूल पा रहे हैं। परंतु खेद है कि आप प्रजा के पालक होकर भी मेरे बीस वर्षों की स्वामी भक्ति भूल गए और मेरी एक छोटी सी गलती पर आपने मुझे इतनी बड़ी सजा सुना दी। आप राजा हैं, आप जो चाहे दंड दें, किंतु यही सत्य है। मैंने इन कुत्तों पर प्रेम और स्नेह का जादू किया है। यदि आप भी प्रजा को भय से नहीं, प्रेम से वश में करेंगे तो वह आपके लिए सहर्ष प्रस्तुत रहेगी। इस टोने का प्रभाव आपने आज अपने सामने देख लिया। मंत्री की ये बातें सुनकर राजा को अपनी भूल का एहसास हो चुका था। राजा ने तत्काल मंत्री को आज़ाद करने का हुक्म दिया और आगे से ऐसी गलती ना करने की सौगंध ली। साध संगत जी, कई बार हम भी उस दुष्ट राजा की तरह किसी की बरसों की अच्छाई को उसकी एक पल की बुराई के आगे भुला देते हैं। हमें ये बात याद रखनी चाहिए कि इस संसार में कोई भी प्राणी सर्वगुण संपन्न और विकार रहित नहीं होता। इसीलिए हमें क्षमाशील होना चाहिए। किसी की हजार अच्छाइयों को उसकी एक बुराई के सामने छोटा ना होने दें, क्योंकि हो सकता है स्वयं आपसे भी ऐसी भूल हो जाए। इसीलिए जैसे जैसे आपका कद बढ़े वैसे वैसे ही बढ़नी चाहिए आपकी क्षमाशीलता। लोग अक्सर पूछते हैं कि खल यानी दुष्ट को वश में करने के लिए कोई टोना टोटका बताइए। कोई और टोना आजमाने से पहले क्यों ना ये प्रेम का टोटका आजमा लिया जाए, इसमें हर्ज ही क्या है। बिल्कुल, इस टोने में शुरू में आपको अपमान तो सहना पड़ेगा, लेकिन मंत्री ने भी तो खूंखार कुत्तों के सामने जान का जोखिम उठाया था और दूसरे टोने टोटके भी तो उल्टे पड़ जाते हैं। इसीलिए साध संगत जी, प्रेम का अंकुर फूटने में समय लगता है, उसे धैर्य और स्नेह के जल से सींचिए और दयालु और क्षमाशील बने। एक बार की बात है कि एक बुजुर्ग महिला बस में यात्रा कर रही थी। अगले ही पड़ाव पर एक मजबूत क्रोधी युवती चढ़ गई और उस बूढ़ी औरत के बगल में बैठ गई। उस क्रोधी युवती ने अपने बैग से उस बुजुर्ग महिला को कई बार चोट पहुंचाई। जब उसने देखा कि एक बुजुर्ग महिला तो चुप है, तो आखिरकार उस युवती ने बुजुर्ग महिला से पूछ ही लिया कि जब मैंने आपको अपने बैग से मारा तो आपने शिकायत क्यों नहीं की? बुजुर्ग महिला ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, इतनी छोटी सी बात पर चर्चा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके बगल में मेरी यात्रा बहुत छोटी है, मैं अगले पड़ाव पर उतरने जा रही हूँ। साध संगत जी, यह उत्तर सोने के अक्षरों में लिखे जाने योग्य है कि इतनी छोटी सी बात पर चर्चा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारी यात्रा एक साथ बहुत छोटी है। हम में से भी प्रत्येक को ये समझना चाहिए कि इस दुनिया में हमारा समय इतना कम है कि इसे बेकार के तर्कों में और दूसरों को क्षमा ना करने में, असंतोष रहने में और बुरे व्यवहार में क्या खर्च करना। अगर ज़िंदगी में किसी ने आपका दिल तोड़ा है तो कोई बात नहीं, शांत रहें, क्योंकि यात्रा बहुत छोटी है। अगर किसी ने आपको धोखा दिया है, आपको अपमानित किया है तो कोई बात नहीं, आराम करें, तनावग्रस्त ना हो, क्योंकि यात्रा बहुत छोटी है। किसी ने हमें ज़िंदगी में जो भी परेशानी दी हो, याद रखें कि हमारी यात्रा उनके साथ बहुत छोटी है। साध संगत जी, हमारी यात्रा की लंबाई तो कोई नहीं जानता, कोई नहीं जानता कि वह अपने पड़ाव पर कब पहुंचेगा। हमारी एक साथ यात्रा बहुत छोटी है, इसीलिए चलिए आदरणीय, दयालु और क्षमाशील बने, क्योंकि क्षमा करना एक दैविक प्रवृत्ति है। ज़रा सोचिए, ये ईश्वर, ये निरंकार दातार, ये सतगुरु अगर क्षमाशील ना होते तो क्या आप और हम सभी बख्शे जाते? आप सभी ने भृगु ऋषि का नाम तो सुना ही होगा। भृगु नाम के एक बहुत ही महान ऋषि हुए हैं। उनकी ख्याति तो आज भी अमर है। उन्होंने भगवान विष्णु की क्षमाशीलता की बहुत प्रशंसा सुनी थी। तो भृगु ऋषि ने एक दिन सोचा, क्यों ना चलकर भगवान विष्णु की क्षमाशीलता की परीक्षा ली जाए। ऐसा सोचकर वो भगवान विष्णु के पास पहुंच गए। जिस समय भृगु ऋषि पहुंचे, भगवान विष्णु माता लक्ष्मी के साथ शेष नाग की शैया पर विश्राम कर रहे थे। सारे लोकाचारों को छोड़कर वे वहां पहुंचे और न आव देखा न ताव, और बिना कुछ कहे सुने ही भृगु ऋषि ने विष्णु जी के सीने में जाकर जोर से लात मार दी। अब माँ लक्ष्मी इस घटना को देखकर हैरान रह गई। सीने पर चोट पड़ते ही भगवान विष्णु उठ खड़े हुए। अचानक से भृगु मुनि को अपने पास पाकर उन्होंने उनके पांव छूकर उन्हें सीने से लगा लिया। अब भृगु ऋषि तो क्रोध से भरे थे, चाहे लीला रूप से ही क्यों ना हो, कारण वो तो जानबूझकर जांच करने आए थे भगवान विष्णु की क्षमाशीलता की।
अब भगवान विष्णु का ये व्यवहार देखकर भृगु ऋषि भी हैरान हो गए। भगवान विष्णु ने भृगु ऋषि के पांव सहलाते हुए कहा, मुनिवर, आपके पांव तो बड़े ही कोमल हैं और मेरा सीना तो वज्र कठोर है। मुनि श्रेष्ठ, आपके पांव में चोट तो नहीं आई ना? अब भगवान विष्णु की इस मर्म स्पर्शीय हृदय को द्रवित करने वाली वाणी ने भृगु मुनि को बहुत ही हैरान कर दिया। उनका क्रोध विष्णु भगवान की कोमल वाणी से द्रवित हुआ और पश्चाताप की अग्नि में जलने लगा। वो तो सोच रहे थे कि विष्णु भगवान उनके इस दुर्व्यवहार के लिए, सीने पर लात मारने के लिए बहुत क्रोधित होंगे और ना जाने मुझे क्या दंड देंगे। पर यहाँ तो सब उलट था। क्रुद्ध होने की अपेक्षा भगवान विष्णु कोमल बने रहे। भृगु ऋषि अपने इस व्यवहार से बड़े लज्जित हुए। विष्णु भगवान ने इतना ही नहीं किया, उन्होंने तो भृगु मुनि को गले से लगाकर उन्हें आदर भाव दिया और आतिथ्य स्वीकार करके उन्हें सम्मान दिया। भृगु ऋषि ने स्वीकार किया कि भगवान विष्णु जैसी क्षमाशीलता तो बहुत दुर्लभ है। ऐसा ना अतीत में हुआ है और ना ही भविष्य में होने की संभावना है। जब भी उनका स्मरण किया जाएगा, विष्णु भगवान की क्षमाशीलता लोगों को इसके लिए प्रेरणा देगी और ये कहानी अमर रहेगी। साध संगत जी, भगवान विष्णु और भृगु मुनि की इस घटना को लक्ष्य में रखकर रहीम जी ने अपने शब्दों में कहा है, क्षमा बड़न को चाहिए, छोटन को उत्पात, का रहीम हरि को घटियो, जो भृगु मारियो लात। साध संगत जी, क्षमा तो एक दैविक प्रवृत्ति है। इसे अपने प्रारब्ध में संचित करने के लिए क्षमाशील बने। यह पुण्य आपको अनेक जन्मों में काम आएगा। आप सभी को अगर आज की ये साखी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी प्यार से कहना, Dhan nirankar ji.